गर्व से कहो हिंदी हैं हम। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं एन टी ए यूजीसी नेट विषय हिंदी के संपूर्ण पाठ्यक्रम की। जी हाँ दोस्तों, जब भी हम किसी एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं तो सबसे पहले जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ होती है किसी भी एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए, वो है दोस्तों कि हमारे पास उस विषय का पाठ्यक्रम होना अति आवश्यक है। अगर हमें पाठ्यक्रम की जानकारी होगी तभी हम उस एग्ज़ाम को अच्छे से क्लियर कर पाएंगे, क्योंकि कहते हैं कि अगर आपकी दिशा सही हो तभी आपकी दशा सही होती है। जब हमें पता होगा कि हमें कौन-कौन से टॉपिक्स पढ़ने हैं तभी हम उस एग्ज़ाम को अच्छे से क्रैक कर पाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो आइए अब देखते हैं कि कौन-कौन से वो इकाइयाँ हैं जो एन टी ए यूजीसी नेट विषय हिंदी के पाठ्यक्रम में शामिल हैं। तो एन टी ए यूजीसी नेट विषय हिंदी का जो संपूर्ण पाठ्यक्रम है दोस्तों, उसे दस भागों में बांटा गया है। कौन-कौन से वो दस भाग हैं, आइए हम देखते हैं उन्हें एक एक करके। जो सबसे पहली इकाई है दोस्तों हमारे एन टी ए यूजीसी नेट विषय हिंदी के पाठ्यक्रम की, जो पाठ्यक्रम में शामिल है, उसका नाम है हिंदी भाषा और उसका विकास। तो हिंदी भाषा और उसका विकास जो ये इकाई है दोस्तों, इसको आगे हमने चार भागों में बांटा है। इसका जो पहला भाग है दोस्तों वो है हिंदी की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि। हिंदी की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि, इसमें हम क्या पढ़ेंगे दोस्तों, इसमें हम पढ़ेंगे कि प्राचीन भारतीय आर्य भाषाएं और दूसरा आपका मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषाएं, फिर उसके बाद पाली, प्राकृत, शौरसैनी, अर्धमागधी, मागधी, अपभ्रंश और उनकी विशेषताएं, फिर अपभ्रंश, अवहट्ट और पुरानी हिंदी का संबंध। उसके बाद देखेंगे हम आधुनिक भारतीय आर्य भाषाएं और उनका वर्गीकरण। उसके बाद जो दूसरा इसमें भाग है दोस्तों वो है हिंदी का भौगोलिक विस्तार। तो हिंदी के भौगोलिक विस्तार में हम देखेंगे कि हिंदी की उपभाषाएं कौन-कौन सी जो उपभाषाएं हैं वो हैं पश्चिमी हिंदी, पूर्वी हिंदी, राजस्थानी, बिहारी तथा पहाड़ी वर्ग और उनकी बोलियां। इसके साथ ही साथ दोस्तों हम देखेंगे खड़ी बोली, ब्रज और अवधी की विशेषताएं। ये किसमें देखेंगे हम, हिंदी का भौगोलिक विस्तार में। इसके बाद दोस्तों ग्रामर का भी कुछ भाग एन टी ए यूजीसी नेट के पाठ्यक्रम में है, लेकिन उसको हम आने वाली वीडियोस में देखेंगे। अभी जो इसमें महत्वपूर्ण जो चीज़ है इस इकाई में अगली, वो है हिंदी भाषा प्रयोग के विविध रूप। तो प्रयोग के विविध रूपों में हम देखेंगे बोली, मानक भाषा, राजभाषा, राष्ट्रभाषा और संपर्क भाषा। ठीक है दोस्तों, ये हम पढ़ेंगे प्रयोग के विविध रूप, हिंदी भाषा के प्रयोग के विविध रूप में।
अगला जो भाग है दोस्तों पहली इकाई का, वो है हिंदी की संवैधानिक स्थिति। हिंदी की संवैधानिक स्थिति से दोस्तों कि संविधान में कौन-कौन से वो अनुच्छेद है जिसमें प्रावधान किया गया है हिंदी भाषा का। ठीक है दोस्तों, तो ये हम पढ़ेंगे हिंदी की संवैधानिक स्थिति में। और इसके साथ ही साथ हम संचार माध्यम और हिंदी कंप्यूटर की हिंदी जो और देवनागरी लिपि की विशेषताएं और उसका मानकीकरण, उसका जो शुद्धिकरण है, उसको भी हम किस में पढ़ेंगे, हिंदी की संवैधानिक स्थिति वाले भाग में पढ़ेंगे। तो दोस्तों ये था हमारा पहला यूनिट। आइए अब देखते हैं इकाई दो। इकाई दो है दोस्तों हिंदी साहित्य का इतिहास और अन्य गद्य विधाएं। तो ये जो दूसरा यूनिट है हमारा, इसमें हम देखेंगे हिंदी साहित्य इतिहास दर्शन, इतिहास लेखन की पद्धतियां, हिंदी साहित्य का काल विभाजन और नामकरण, आदिकालीन साहित्यिक प्रवृत्तियां, रासो साहित्य, जैन साहित्य, सिद्ध और नाथ साहित्य, खुसरो की हिंदी कविता, विद्यापति और उनकी पदावली एवं लौकिक साहित्य। ये ये चीज़ें हम पढ़ेंगे किसमें, हिंदी साहित्य के इतिहास और अन्य गद्य विधाओं में। इसके अलावा इसमें जो दोस्तों जो तीन महत्वपूर्ण काल हैं, देखिए भक्ति काल, रीतिकाल, आधुनिक काल। अक्सर इन तीनों कालों से, चाहे आप हिंदी विषय से संबंधित कोई भी परीक्षा देते हैं तो उन परीक्षाओं में कहीं ना कहीं इन तीन जो महत्वपूर्ण बिंदु हैं, इन तीन बिंदुओं से अक्सर कुछ ना कुछ प्रश्न आपको पूछे जाते हैं। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। जैसे भक्ति काल, भक्ति काल में कौन-कौन से प्रमुख कवि रहे, कौन-कौन सी काव्यधाराएं रही, जैसे सगुण काव्यधारा और निर्गुण काव्यधारा, उनके प्रमुख कवि थे कौन थे और उनकी क्या-क्या विशेषताएं थी। ठीक ही वैसे ही रीतिकाल, रीतिकाल की पृष्ठभूमि कैसे पनपी, ठीक है, रीतिकाल के जो प्रमुख कवि हैं कौन-कौन से हैं, उनके काव्य जो है वो किस तरीके का है, उनके काव्य की क्या-क्या विशेषताएं हैं, ये भी हम देखेंगे। और इसके साथ ही साथ दोस्तों आधुनिक काल, आधुनिक काल में दोस्तों हम पढ़ेंगे कि आधुनिक हिंदी गद्य का उद्भव और विकास कैसे हुआ, इसमें हम देखेंगे। और पुनर्जागरण के बारे में भी हम पढ़ेंगे कि भारतेंदु और उनका युग, पत्रकारिता का भी उस समय आविर्भाव हो चुका था, उसके बारे में भी हम देखेंगे आधुनिक काल में। और इसके अलावा उसके बाद हम देखेंगे द्विवेदी युग। तो द्विवेदी युग में सबसे महत्वपूर्ण जो साहित्यकार हैं वो हैं हमारे, कौन है वो, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी, उनके बारे में हम देखेंगे इसमें। और इसके साथ ही साथ दोस्तों हम देखते हैं कि जैसे ही द्विवेदी युग थोड़ा सा समाप्ति की ओर था तो उस वक्त हिंदी साहित्य में जो राष्ट्रीय काव्यधारा के जो प्रमुख कवि थे वो पनपे। और इसके साथ ही साथ स्वच्छंदतावाद और उसके प्रमुख कवियों, इनके बारे में भी हम पढ़ेंगे कि इसमें आधुनिक काल में। ठीक है, अगली जो हमारी इकाई है दोस्तों वो है छायावाद।
सॉरी, अगला जो इसका इकाई दो का जो भाग है वो है छायावाद। तो छायावाद में भी हम देखेंगे दोस्तों कि इसमें छायावाद के जो प्रमुख स्तंभ हैं उनके बारे में हम देखेंगे, छायावाद के प्रमुख कवि कौन-कौन से हैं और उसकी छायावाद की क्या-क्या विशेषताएं हैं, इसके बारे में भी हम इकाई दो में देखेंगे। और इसके साथ ही साथ दोस्तों इकाई दो में प्रगतिवादी काव्य और उसके प्रमुख कवि, प्रयोगवाद और नई कविता, नई कविता के प्रमुख कवि कौन-कौन से हैं और समकालीन कविता जो वर्ष दो हज़ार तक की हैं उनके बारे में भी हम दोस्तों किस में पढ़ेंगे, इकाई दो में पढ़ेंगे। इसके साथ ही साथ जो इसका दूसरा भाग है देखिए अन्य गद्य विधाएं। तो गद्य विधाएं का मतलब क्या है कि पहले आधुनिक काल तक क्या था कि ज़्यादातर जो काव्य रच काव्य में ही रचनाएं रची जा रही थी, गद्य उसमें कम था। लेकिन आधुनिक काल में क्या हुआ, भारतेंदु हरिश्चंद्र जी के बाद कि उसमें गद्य विधाओं में भी रचनाएं रची जाने लगी, जिसमें आपके गद्य विधाएं जैसे हिंदी उपन्यास, हिंदी कहानी, हिंदी नाटक, हिंदी निबंध, हिंदी आलोचना जैसे रेखाचित्र, संस्मरण इत्यादि, ये जो रचनाएं हैं ये किस में आती हैं आपकी, ये गद्य विधाओं में आती हैं। तो इनका कैसे आविर्भाव हुआ ये हम पढ़ेंगे गद्य साहित्य की अन्य विधाओं में। ठीक है दोस्तों, तो ये थी हमारी दूसरी इकाई। आइए अब देखते हैं कि तीसरी कौन सी इकाई है। तो तीसरी इकाई हमारी साहित्य शास्त्र। तो साहित्य शास्त्र में हम पढ़ेंगे दोस्तों, इसमें लगभग ग्यारह टॉपिक्स हैं हमारे। तो उन ग्यारह में से जैसे देखिए काव्य के लक्षण, काव्य हेतु, काव्य प्रयोजन, उसके बाद प्रमुख संप्रदाय और सिद्धांत जिसमें हम पढ़ेंगे रस, अलंकार, रीति, ध्वनि, वक्रोक्ति और औचित्य इत्यादि। रस निष्पत्ति और साधारणीकरण बहुत ही महत्वपूर्ण ये भी है। और शब्द शक्ति, शब्द शक्ति में हम काव्य गुण और काव्य दोष देखेंगे। उसके बाद प्लेटो के काव्य का सिद्धांत, देखिए ये पाश्चात्य चिंतक और पाश्चात्य जो विचारक हैं वो आ गए हैं, जैसे प्लेटो हो गया, अरस्तु हो गया, Wordsworth, T S Eliot, I A Richards, इनके हम प्रमुख सिद्धांतों के बारे में पढ़ेंगे किसमें, इकाई तीन में। और इसके साथ ही साथ इकाई तीन में जो और चीज़ें हैं दोस्तों वो है रूसी रूपवाद, नई समीक्षा, मिथक, फंतासी, कल्पना, प्रतीक और बिंब। तो ये थी इकाई तीन। अगली इकाई में हम देखेंगे वैचारिक पृष्ठभूमि, इसके बारे में हम पढ़ेंगे इकाई चार में वैचारिक पृष्ठभूमि के बारे में। तो इसमें कौन-कौन से महत्वपूर्ण बिंदु है देखिए, भारतीय नवजागरण और स्वाधीनता आंदोलन की वैचारिक पृष्ठभूमि, हिंदी नवजागरण, खड़ी बोली आंदोलन, फोर्ट विलियम कॉलेज, ठीक है, भारतेंदु और हिंदी नवजागरण, महावीर प्रसाद द्विवेदी और हिंदी नवजागरण, गांधीवादी दर्शन, अंबेडकर दर्शन, लोहिया दर्शन, ये तीन दर्शन बहुत ही महत्वपूर्ण दर्शन हैं, ये हमारे जो पाठ्यक्रम में शामिल हैं, इनके बारे में भी हम पढ़ेंगे इकाई चार में, ठीक है। उसके बाद मार्क्सवाद, मनोविश्लेषणवाद, अस्तित्ववाद, उत्तराधुनिकतावाद और आधुनिकतावाद, अस्मिता मूलक विमर्श जिसमें दलित विमर्श हो गया आपका, स्त्री विमर्श हो गया, आदि विमर्श और अल्पसंख्यक, इन चीज़ों के बारे में भी इनके विचारों के बारे में भी हम किसमें पढ़ेंगे, इकाई चार में पढ़ेंगे। तो ये थी इकाई चार। और अगली जो इकाई है दोस्तों वो है हिंदी कविता। हिंदी कविता में दोस्तों हम लोगों को लगभग बाईस जो कवि हैं उनकी लगभग पचास के आसपास कविताएं और उनके जो पद, उनके कवित्व जो सवैये हैं वो हमारे पाठ्यक्रम में शामिल हैं। तो इसमें देखिए पृथ्वीराज रासो का रेवा तट है, अमीर खुसरो की पहेलियाँ और मुकरियाँ हैं, विद्यापति की पदावली है, कबीर है, जायसी ग्रंथावली, भ्रमरगीत सार, रामचरितमानस का उत्तरकांड है, दोहा संख्या बिहारी सतसई की एक से पचास तक। देखो बिहारी सतसई की दोहा संख्या एक से पचास तक, घनंद कवित कवित संख्या एक से तीस तक, मीरा प्रारंभ के बीस पद हमारे पाठ्यक्रम में शामिल हैं मीरा के, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध का प्रिय प्रवास, मैथिली शरण गुप्त भारत भारती के साकेत और नवम सर्ग, भारत भारती और साकेत का नौवां सर्ग हमारे पाठ्यक्रम में शामिल है। फिर जयशंकर प्रसाद के आंसू और कामायनी, ये दो इनके रचनाएं हमारे पाठ्यक्रम में शामिल हैं, लेकिन कामायनी की इनके सिर्फ जो तीन सर्ग हैं वही हमारे पाठ्यक्रम में शामिल हैं। कौन कौन से हैं वो? श्रद्धा, लजा और ईड़ा। हालांकि ये पीड़ा हो गया है, इसको करेक्ट कर लीजिएगा आप, ईड़ा। उसके बाद हम पढ़ेंगे निराला की कुछ एक कविताएं, सुमित्रानंदन सुमित्रानंदन पंत और महादेवी वर्मा, इनके बारे में इनकी कविताएं भी हमारे पाठ्यक्रम में शामिल हैं, दो तीन तीन कविताएं इनकी। इसके अलावा रामधारी सिंह दिनकर और नागार्जुन, अज्ञेय, भवानी प्रसाद मिश्र, मुक्तिबोध और सुदामा पांडे धूमिल, इनकी कविताएं भी हमारे पाठ्यक्रम में शामिल हैं। सुदामा पांडे धूमिल की बहुत अच्छी कविताएं हैं, जैसे कि संसद से सड़क तक, रोटी और संसद, इनकी महत्वपूर्ण कविताएं, इसके बारे में भी हम इकाई पाँच में पढ़ेंगे। तो ये थी इकाई पाँच। दोस्तों अगली जो इकाई है वो है हिंदी उपन्यास। तो हिंदी उपन्यास में दोस्तों आप जो पाठ्यक्रम में शामिल उपन्यास हैं वो तेरह उपन्यासकारों के तेरह उपन्यास हैं। तो कौन-कौन से उपन्यास हैं आप देख रहे हैं, देवरानी जेठानी की कहानी, ये पंडित गौरीदत्त का है। दूसरा लाला श्रीनिवास दास का परीक्षा गुरु, प्रेमचंद का गोदान, अज्ञेय शेखर एक जीवनी भाग एक, हजारी प्रसाद द्विवेदी का बाणभट्ट की आत्मकथा, फणीश्वरनाथ रेणु का मैलांचल, यशपाल का झूठा सच, अमृतलाल नागर का मानस का हंस, भीष्म साहनी का तमस, श्रीलाल शुक्ल का राग दरबारी, कृष्णा सोबती का जिंदगी नामा, मन्नू भंडारी का आपका बंटी और जगदीश चंद्र का धरती धन न अपना। धरती धन न अपना जो है वो किस तरीके का उपन्यास है, वो है दलित विमर्श को लेकर के लिखा गया उपन्यास। ठीक है दोस्तों, तो इनके बारे में हम पढ़ेंगे। जो हिंदी उपन्यास है हमारा वो हमारी इकाई छः है। तो इकाई सात के बारे में दोस्तों हम देखते हैं कि इकाई सात में कौन सी चीज़ें हैं। तो इकाई सात में आती है आपकी हिंदी कहानी। तो हिंदी कहानियों में दोस्तों हमें लगभग सत्रह कहानीकारों की इक्कीस कहानियाँ हमारे पाठ्यक्रम में शामिल हैं। इनमें से राजेंद्र बाला घोष, जिन्हें बंग महिला के नाम से भी जाना जाता है, इनकी जो दो कहानियाँ हमारे पाठ्यक्रम में शामिल हैं, एक है चंद्रदेव से मेरी बातें, दूसरी है दुलाई वाली, ठीक है। इसके अलावा माधवराव सप्रे की एक टोकरी भर मिट्टी, सुभद्रा कुमारी चौहान की जो कहानी हमारे पाठ्यक्रम में शामिल है वो है राही। प्रेमचंद की दो कहानियाँ हमारे पाठ्यक्रम में शामिल हैं और दोनों ही बहुत ही महत्वपूर्ण कहानियाँ हैं दोस्तों। हम लोगों ने बचपन से इनको पढ़ा है, ईदगाह और दुनिया का अनमोल रतन। राजा राधिका रमन प्रसाद सिंह का कानों में कंगना, चंद्रधर शर्मा गुलेरी की पूर्व दीप्ति शैली में लिखी गई कहानी देखिए इनकी, उसने कहा था, बहुत इंपॉर्टेंट कहानी है जो हमारे पाठ्यक्रम में शामिल है। जयशंकर प्रसाद की आकाशदीप, जनेन्द्र का अपना अपना भाग्य, फणीश्वर नाथ रेणु का तीसरी कसम और लालपान की बेगम, ठीक है। इसके अलावा अज्ञेय की गैंग्रीन, शेखर जोशी की कोसी का घटवार, भीष्म साहनी की दो कहानियां हैं, अमृतसर आ गया है और चीफ की दावत, ठीक है। कृष्णा सोबती सिक्का बदल गया है, हरिशंकर परसाई इंस्पेक्टर मातादीन चांद पर, ज्ञान रंजन की पिता, कमलेश्वर की राजा निर्वंशिया और निर्मल वर्मा की जो है परिंदे कहानी हमारे पाठ्यक्रम में शामिल है। ये है हमारी इकाई सात हिंदी कहानी वाली, ठीक है। तो इकाई आठ जो है दोस्तों वो है हिंदी नाटक। तो हिंदी नाटक में देखिए हमारे पास दस नाटककारों का कितने नाटक हैं, चौदह नाटक जो हमारे पाठ्यक्रम में शामिल हैं। तो कौन कौन से वो चौदह नाटक हैं देखते हैं उनको। अंधेर नगरी, भारत दुर्दशा, चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, ध्रुव स्वामिनी, ये जो तीन नाटक हैं ये किसके हैं, ये जयशंकर प्रसाद के हैं। धर्मवीर भारती का जो अंधा युग बहुत ही महत्वपूर्ण ये नाटक है दोस्तों, अक्सर इस नाटक से प्रश्न पूछ लिया जाता है, तो इसको भी हम देखेंगे इकाई आठ में, हिंदी नाटकों वाले इकाई में, ठीक है। लक्ष्मी नारायण लाल का सिंदूर की होली, मोहन राकेश का आधे अधूरे, आषाढ़ का एक दिन, हबीब तनवीर का आगरा बाजार, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना की बकरी और शंकरशेष का एक और द्रोणाचार्य, उपेंद्र नाथ अश्क का अंजू दीदी, मन्नू भंडारी का महाभोज। तो ये जो दस नाटककार नाटककारों के चौदह नाटक हमारे पाठ्यक्रम में शामिल हैं इकाई आठ में। अगली जो इकाई है दोस्तों वो है हिंदी निबंध, इकाई नौ। तो दस निबंधकार भी निबंधकार भी हमें कितने लगे हैं, दस ही हैं, और जिनके लगभग ग्यारह निबंध हमारे पाठ्यक्रम में मौजूद या पाठ्यक्रम में शामिल हैं, जिसमें दिल्ली दरबार दर्पण भारतेंदु हरिश्चंद्र का, और इनका दूसरा जो निबंध है वो भारतवर्ष उन्नति कैसे हो सकती है, ठीक है। प्रताप नारायण मिश्र का शिवमूर्ति एंड बाल मुकुंद गुप्त का शिव शंभू के चिट्ठे। रामचंद्र शुक्ल कविता क्या है, देखिए बहुत महत्वपूर्ण निबंध है इनका, कविता क्या है। अक्सर इस इनमें से पूछ लिया जाता है, जैसे हम देखते हैं कि जो स्थापना और तर्क वाले प्रश्न आते हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा हिंदी निबंध और इस तरीके से हमें पूछ पूछे जाते हैं कि कविता क्या है, ये इससे कई बार पूछ लिया जाता है।
ठीक है, तो हजारी प्रसाद द्विवेदी नाखून क्यों बढ़ते हैं, विद्यानिवास मिश्र का मेरे राम का मुकुट भीग रहा है, अध्यापक पूर्ण सिंह मजदूरी और प्रेम, कुबेरनाथ राय का उत्तरा फाल्गुनी के आसपास, विवेकी राय उठ जाग मुसाफिर, नामवर सिंह संस्कृति और सौंदर्य। ठीक है, इकाई दस आती है अब दोस्तों, जो हमारी आखिरी इकाई है, आत्मकथा, जीवनी तथा अन्य गद्य विधाएं। इसे हम किस नाम से जानते हैं? इसे हम गौण विधाओं के नाम से भी जानते हैं या हम इसे कहते हैं हिंदी कथेतर गद्य। ठीक है, तो इसमें देखिए दोस्तों, सबसे पहले आता है रामवृक्ष बेनीपुरी की माटी की मूर्तें। तो ये अन्य गद्य विधाएं हैं, तो इसमें आत्मकथा है, जीवनी है, रेखा चित्र है, संस्मरण है। ठीक है, तो या ये देखते हैं हम कि ये जो इनका रामवृक्ष बेनीपुरी के जो माटी की मूर्तें हैं वो किस तरीके की रचना है, वो रेखा चित्र है। ठीक है, महादेवी वर्मा ठकुरी बाबा, ये भी रेखा चित्र है। तुलसीराम का मुर्दहिया, बहुत ही महत्वपूर्ण ये दोस्तों ये रचना है इनकी, मुर्दैया। मुर्दैया क्या है? इनकी आत्मकथा है जो दलित विमर्श है। ठीक है, दलित चेतना को लेकर के लिखी गई। शिवरानी देवी प्रेमचंद घर में, ठीक है, प्रेमचंद के जीवन पर आधारित इनकी क्या है, ये जीवनी है, शिवरानी देवी के द्वारा लिखी गई है। मन्नू भंडारी की एक कहानी, यह भी, ये क्या है, ये भी इनकी आत्मकथा है। ठीक है, विष्णु प्रभाकर का आवारा मसीहा, आवारा मसीहा क्या है, इनकी जीवनी है, किसकी है, शरत चंद्र की ये जीवनी है, विष्णु प्रभाकर के द्वारा लिखी गई है। ठीक है, उसके बाद आता है हरिवंश राय बच्चन का क्या भूलूं क्या याद करूं। तो क्या भूलूं क्या याद करूं हरिवंश राय बच्चन की क्या है, आत्मकथा है। रमणिका गुप्ता आप उतरी, ये भी इनकी आत्मकथा है। हरिशंकर परसाई भोलाराम का जीव, हरिशंकर परसाई का नाम सुनते ही दोस्तों हमारे मन में एक चित्र उभर कर आता है कि वो एक क्या है, एक व्यंग्यकार का चित्र उभर कर सामने आता है। तो भोलाराम का जो जीव है उनकी वो क्या है, व्यंग्यात्मक क्या उनका लेख है, एक व्यंग्यपरक एक कहानी जैसे इस तरीके से है। ठीक है, कृष्णचंद्र का जामुन का पेड़, ये भी एक व्यंग्यात्मक कहानी है इनकी और इसको हम व्यंग्यात्मक लेखों में रखेंगे। ठीक है, उसके बाद दिनकर, दिनकर का आता है संस्कृति के चार अध्याय, ये है आलोचनात्मक निबंध। मुक्तिबोध का एक लेखक की डायरी, राहुल सांकृत्यायन मेरी तिब्बत यात्रा, और आखिरी जो हमारा टॉपिक है दोस्तों इकाई दस में और हमारे संपूर्ण हिंदी विषय के पाठ्यक्रम में, वो क्या है, वो है आखिरी जो इसका भाग है वो है अरे यायावर रहेगा याद, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय का ये यात्रा वृत्तांत है। तो ये दस महत्वपूर्ण इकाइयाँ हैं जिनसे एन टी ए यूजीसी नेट विषय हिंदी के जो परीक्षा है उसमें यहीं से प्रश्न पूछे जाते हैं और इन्हीं दस इकाइयों को ही हमें आने वाले दिनों में कवर करना है। आई होप आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना भी न भूलें। धन्यवाद।